आज की ये वीडियो काफ़ी इंपॉर्टेंट है, सो प्लीज़ फ्रेंड्स इस वीडियो को आप एंड तक जरूर देखना, क्योंकि फ्रेंड्स इस वीडियो में मैं आपको स्टेप बाय स्टेप सभी चीज़ें बताऊंगा। देखिए सबसे पहले फ्रेंड्स हम जानेंगे कि आखिर जो हम कोर्स कर रहे हैं, चाहे वो हमारा जेबीटी कोर्स है, d.el.ed course है, बीएड कोर्स है या बीएलएड कोर्स है, इस कोर्स को करने के बाद फ्रेंड्स हमारे पास कौन-कौन से जॉब अपॉर्चुनिटी होते हैं और इस कोर्स को करने के बाद हमें कौन से एग्ज़ाम क्लियर करने पड़ते हैं और हमें उसके बाद कोई इंटरव्यू देना पड़ता है, उसके बाद फ्रेंड्स हमें कितने ईयर्स और लगते हैं, वो सभी मैं आपको फ्रेंड्स इस वीडियो में स्टेप बाय स्टेप बताऊंगा। सो प्लीज़ फ्रेंड्स ये चार से पाँच मिनट की वीडियो है, आप कंप्लीट ज़रूर देखना। फ्रेंड्स हम इस कोर्स को तो कर लेते हैं, बट उसके बाद फ्रेंड्स हमें जो है ना दो और एग्जाम से हमें गुजरना पड़ता है। अब यहाँ पे मेन बात ये आ जाता है ना, देखिए हम D.el.ed, JBT, BEd, BElEd कोई सा भी हम कोर्स कर लेते हैं, ये सभी कोर्स जो है ये वेस्ट है। अब इस कोर्स को करने के बाद क्या होता है ना, देखिए यहाँ पे मैं आपको बताता हूँ फ्रेंड्स, हम तो teacher का जो हमारा जो कोर्स है वो कंप्लीट हो गया, तो उसके बाद फ्रेंड्स हमें क्या करना होता है, तो उसके बाद जो होता है ना, हमें C TET, Bihar TET, UP TET, Haryana TET, MP TET, ये सभी जो एग्ज़ाम होते हैं ना, इनको आप देना, इनको हमें क्लियर करना होता है। अब आप समझिए कि हमें ये क्यों क्लियर करना पड़ता है फ्रेंड्स और आखिर ये होता क्या है। तो सबसे पहले फ्रेंड्स हम समझते हैं ये जो होता है ना, एक टीचर एलिजिबिलिटी टेस्ट होता है एक प्रकार का, ये एक क्वालिफाइंग एग्ज़ाम होता है। एक्चुअली होता क्या है फ्रेंड्स कि बहुत सारे स्टूडेंट ऐसे होते हैं जो प्राइवेट स्कूल, प्राइवेट कॉलेजेस से जो है ना अपना जो d.el.ed चाहे बीएड कोर्स हो वो कर लेते हैं और कई बार तो वो जाते भी नहीं हैं। तो इसलिए फ्रेंड्स जो हमारे राज्य सरकार और केंद्र सरकार जो है उनको चेक करने के लिए वो ये चेक करना चाहते हैं ताकि ये स्टूडेंट के इतना स्टूडेंट के पास इतना नॉलेज होना चाहिए सो that इन्होंने जो है अपना जो कोर्स किया है तो क्या इनके पास कम से कम इतना नॉलेज है सो that friends आगे के एग्ज़ाम वो दे सके। तो इसलिए इन सभी एग्ज़ामों को जो है लिया जाता है। फ्रेंड्स बहुत सारे स्टूडेंट जो होते हैं वो प्राइवेट कॉलेजेस से कर लेते हैं बहुत सारे पैसे देकर, और इस सिचुएशन में होता क्या है कि जो हमारे सेंट्रल गवर्नमेंट है और वो जो राज्य सरकार है वो आखिर वो चेक करना चाहता है कि आखिर ये स्टूडेंट ने जो है अपने जो कोर्स के दौरान कुछ मतलब कि इन्हें जो है टीचिंग के फील्ड में कुछ नॉलेज है या नहीं है, तो इसलिए जो है हमें इस एग्ज़ाम को देना पड़ता है। अब हम समझते हैं कि ये एग्ज़ाम जो है कौन दे सकता है। तो फ्रेंड्स इस एग्ज़ाम को जो है ना, जैसे कि मान लीजिए C TET, UP TET, H TET मतलब हरियाणा टेट, तो ये एग्ज़ाम जो होते हैं ना, इस एग्ज़ाम को वही स्टूडेंट दे सकते हैं जिन्होंने जो है ना टीचिंग के फील्ड में मतलब कि B Ed, D El Ed, J B T ये जो कोर्स है उन्होंने किया है। क्यों इसमें B A, B S C student, B com वाले स्टूडेंट नहीं दे सकते इस एग्ज़ाम को, क्योंकि फ्रेंड्स यहाँ पे जो है ना सीटेट जो है आपका टीचिंग के फील्ड का एक क्वालिफाइंग एग्ज़ाम है, और जिनके पास डिप्लोमा होगा और सीटेट का जो है या एच टेट या बिहार टेट के आपके पास सर्टिफिकेट होगा क्वालिफाइंग मतलब कि पास किया हुआ, तभी आप जो है किसी भी राज्य में, मान लीजिए देखिए यहाँ पे, यहाँ पे देखिए, यहाँ पे किसी भी राज्य में सेंट्रल की या फिर किसी स्टेट गवर्नमेंट की मतलब कि प्राइमरी या आपका मिडिल क्लास, मिडिल स्कूल का या फिर फ्रेंड्स आपका जो हायर लेवल का अगर कोई वैकेंसीज निकलती है तो उसमें आपका बेनिफिट ये मिल जाता है कि अगर आपने देखिए, अगर आपने सीटेट एग्जाम क्लियर कर रखा है तो आपके ये बेनिफिट है। आप के वी एस केंद्रीय विद्यालय, नवोदय विद्यालय, आपका दिल्ली के लिए जो है D to S S B, यहाँ पे ये super TET, army public school, H TET, Haryana TET, private school के लिए आप एलिजिबल हो जाते हैं, मतलब कि सीटेट एग्ज़ाम क्लियर करने के बाद। तो अब आप समझ सकते हैं कि इतना ज़्यादा आपके पास बेनिफिट हो जाता है, आपके पास अपॉर्चुनिटी आ जाती है सीटेट एग्ज़ाम क्लियर करने के बाद। अब आप सोच सकते हैं। अब हम फ्रेंड्स थोड़ा सा ये जान लेते हैं कि आखिर सीटेट और ये UP TET, H TET, MP TET और बिहार टेट में क्या अंतर है। तो फ्रेंड्स सबसे पहले मैं आपको बताना चाहूँगा कि सीटेट जो है ना, ये ये सेंट्रल teacher एलिजिबिलिटी टेस्ट है। ये हमारा केंद्र सरकार के द्वारा जो है सीबीएसई कंडक्ट करवाती है। एक्चुअली इसमें क्या होता है ना, इसमें देखिए समझाता हूँ मैं आपको। यहाँ पे फ्रेंड्स आप ये सभी जो देख रहे हैं ना वैकेंसीज, ये सभी आप देख रहे हैं जो ये यहाँ पे, ये सभी जो है ना आप सीटेट क्लियर करने के बाद दे सकते हैं। अगर आपने H TET, UP TET clear किया है, बिहार टेट क्लियर किया है, एमपी टेट क्लियर किया है, तो आप इसके लिए एलिजिबल जो है नहीं होंगे। इसमें बहुत ही ज़्यादा कम संभावना है। अब ऐसा क्यों, तो मैं आपको समझाता हूँ। क्योंकि फ्रेंड्स ये जो है ना केंद्र सरकार की मतलब कि वैकेंसीज है, ऑर्गेनाइजेशन है, तो ये जो है केंद्र सरकार की तरफ से, ये जो स्कूल जो है ये केंद्र सरकार की तरफ से ऑर्गेनाइज होता है, मैनेज होता है। तो इस सिचुएशन में जो है ना आपके पास सीटेट होना चाहिए सेंट्रल गवर्नमेंट का। अब होता क्या है फ्रेंड्स कि बहुत सारे स्टूडेंट जो है वो यूपी टेट क्लियर कर रखे होते हैं, बिहार टेट क्लियर कर रखे होते हैं। तो इस सिचुएशन में आपको लग रहा होगा कि हमने बिहार टेट जो बिहार का teacher एलिजिबिलिटी टेस्ट है, यूपी का जो है, हरियाणा का है, इसको क्लियर किया है, तो आखिर हम जो है इनके लिए क्यों एलिजिबल नहीं होंगे। तो वो जो है ना वो राज्य की तरफ से कंडक्ट किया जाने वाला teacher एलिजिबिलिटी टेस्ट है। उसमें क्या होता है ना कि मतलब अगर मान लीजिए आपने बिहार टेट क्लियर कर रखा है तो इसमें आपका बेनिफिट ये होगा ना कि बिहार में जो teacher की वैकेंसीज निकलती हैं, मतलब कि बिहार सरकार द्वारा जो स्कूल चलाए जाते हैं, जैसे कि देखिए आप दिल्ली में अगर देखेंगे तो दिल्ली में एमसीडी जो है वो दिल्ली सरकार द्वारा चलाए जाते हैं, कुछ स्कूल ऐसे हैं। बिहार में भी बहुत सारे प्राइमरी स्कूल ऐसे हैं जो first to fifth class, eight class, tenth class तक, मैट्रिक तक बिहार सरकार द्वारा चलाए जाते हैं। तो उसमें बिहार टेट आपके मांगेंगे। क्यों मांगेंगे? क्योंकि वो बिहार राज्य द्वारा चलाया जा रहा है। और बिहार में भी बहुत सारे ऐसे स्कूल है, यूपी में भी, दिल्ली में भी, इंडिया के किसी भी राज्य में भी बहुत सारे केंद्र सरकार द्वारा चलाए जाने वाले बहुत सारे ऐसे स्कूल हैं। तो वहाँ पे होता क्या है ना कि अगर आपने सीटेट एग्जाम क्लियर कर रखा है तो इंडिया में, ऑल इंडिया में कहीं भी अगर इनकी वैकेंसीज निकलती है तो आप इनके लिए जो है एलिजिबल हो जाएंगे। इस चीज़ को आपको मैं समझाने की कोशिश कर रहा था।
ठीक है फ्रेंड्स, तो अब मैं उम्मीद करता हूँ कि आपको समझ में आया होगा। अब मैं देखिए यहाँ पे मैं आपको समझाता हूँ, एच टेट जो है ना ये हरियाणा टीचर एलिजिबिलिटी टेस्ट है। तो अब आप सोचेंगे कि हम सी टेट क्लियर करने के बाद जो है ना आप एच टेट के लिए भी एलिजिबल हो जाएंगे। इसका मतलब ये है फ्रेंड्स कि हरियाणा, देखिए ये राज्य सरकार के पास, आपको भी पता है फ्रेंड्स कि राज्य सरकार के पास भी कुछ शक्तियाँ होती है। तो एच टेट जो है ना वो हरियाणा राज्य सरकार जो है ना सी टेट के इक्वल कर दिया है। मतलब कि फ्रेंड्स अगर आपने सी टेट एग्जाम क्लियर कर रखा है ना तो मतलब कि हरियाणा में अगर कोई प्राइमरी teacher या वहाँ पर जो है हायर स्कूल teacher के लिए कोई भी वैकेंसीज निकलती है, मान लीजिए, ठीक है, वहाँ पर टीजीटी के लिए, पीजीटी के लिए या पीआरटी के लिए कोई वैकेंसीज निकलती है, तो अग आपको एच टेट नहीं मांगा जाएगा। अगर आपने सी टेट क्लियर कर रखा है तो आप जो है उसके लिए एलिजिबल होंगे, मतलब कि हरियाणा में आप अप्लाई कर सकते हैं उस पोस्ट के लिए, और जिसने एच टेट क्लियर कर रखा है वो भी एलिजिबल होंगे। बट यहाँ पे बात यह आता है ना कि बहुत सारे स्टूडेंट जो है वो बिहार से है, यूपी से है, हरियाणा, हरियाणा से है, राजस्थान से है। अगर उन्होंने सी टेट क्लियर कर रखा है तो आप डायरेक्ट इस राज्य के लिए भी आप एलिजिबल हो जाएंगे, मतलब कि इस राज्य में जाकर आप जो है अप्लाई कर सकते हैं इस पोस्ट के लिए, और यहाँ पर आप teacher मतलब कि बन जाएंगे। तो आपका ये सी टेट का फ़ायदा हो जाता है। तो सी टेट का फ़ायदा ज़्यादा है जो स्पेसिफिक अगर हम राज्य की बात करें तो। हम दो प्रकार से इस चीज़ को समझ सकते हैं। देखिए आप जो है अपना कोई सा भी d.el.ed, देखिए सी टेट एग्जाम तो आप जब ही देते हैं ना जब आप कोई भी कोर्स करते हैं, D Ed course, D El Ed course, B El Ed course, B Ed course. अब इसको हम ये भी कह सकते हैं कि बीएलएड या d.el.ed course करने के बाद क्या अपॉर्चुनिटी है, तो ये सभी अपॉर्चुनिटी है। बट मेन बात यहाँ पे ये आ जाता है ना कि आपको कोई सा भी एग्जाम क्लियर करना पड़ता है जो आपका टेट से रिलेटेड हो, चाहे वो किसी राज्य से हो, एमपी टेट हो, आपका हरियाणा टेट हो या सी टेट हो, तो उसको करने के बाद आपके पास ये अपॉर्चुनिटी आती है। क्योंकि कोर्स तो बहुत सारे स्टूडेंट करते हैं, जब तक आप इस एग्ज़ाम को क्लियर नहीं करते तब तक आप इनके लिए एलिजिबल कैसे होंगे, क्योंकि उस एग्ज़ाम को क्लियर करने के बाद जो आपके पास सर्टिफिकेट होती है ना, उसी के आधार पे जो आप इन पोस्ट के लिए मतलब कि इनकी वैकेंसीज के लिए आप जो है अप्लाई कर सकते हैं। तो अब हम फ्रेंड्स थोड़ा सी टेट के बारे में जान लेते हैं। सी टेट में क्या होता है फ्रेंड्स कि आप जब कोई भी कोर्स कर रहे होते हैं तो अगर आप उसके सेकेंड ईयर में होते हैं, जैसे मान लीजिए आप जेबीटी कोर्स कर रहे हैं तो आप इसके सेकेंड ईयर में हैं, या आप D L D El Ed course कर रहे हैं तो इसके सेकेंड ईयर में है, तो आप जो है सी टेट के लिए एलिजिबल होंगे। इसमें जो है आपने इंटर मतलब कि ट्वेल्थ पास कर रखा है तो उसी के बेस पे जो है आपको सी टेट के लिए अप्लाई करना होता है, मतलब कि फॉर्म फिल करना होता है। ये जो एग्ज़ाम होते हैं फ्रेंड्स ये जो है ढाई घंटे के होते हैं और इसमें जो है ना आपके 150 क्वेश्चन पूछे जाते हैं और ये सभी एमसीक्यू होते हैं, ठीक है, मल्टीपल चॉइस क्वेश्चन, और सभी इसमें कोई भी निगेटिव मार्किंग नहीं होता। और प्रत्येक जो क्वेश्चन जो होते हैं, एक क्वेश्चन जो है वो एक मार्क्स के होते हैं। इसमें आपके हिंदी, इंग्लिश, उसके बाद फ्रेंड्स मैथ, ईवीएस और आपके चाइल्ड डेवलपमेंट के तीस-तीस क्वेश्चन जो है पूछे जाते हैं, ठीक है। और इसमें से फ्रेंड्स अगर आप जनरल कैटेगरी के हैं तो अगर आपने इसमें 150 में से अगर आपने 90 मार्क्स गेट कर लेते हैं तो मतलब कि आप जो है पास कर लेते हैं, ठीक है। इसका सिलेबस काफ़ी इजी होता है फ्रेंड्स, कोई भी टफ नहीं होता। क्लास 8 तक के ही जो है आपके मैथ्स, ईवीएस, चाइल्ड डेवलपमेंट के क्वेश्चन जो है हिंदी इंग्लिश के क्वेश्चन पूछे जाते हैं। और फ्रेंड्स जो ऐसी।